बिसमिल अर्मान रहीम, असलाम लेकुम फ्रेंड्स, वेल्गम टे कुजीन बायाशी, आज हम आपके लिए बहुत ही टॉपिकल सा, बहुत मज़े का गौवा पैशन बनाने जा रहे हैं। यह मरूद का बहुत ही मज़े का ड्रींग बनता है, और बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है, आप इसे बनाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। इसके लिए यह मरूद लिए हैं, मैंने दो लिए हैं, यह इतने साइस के। कच्छे मरूद नहीं लेने हैं पकेवे लेने हैं बहुत ज़्यादा गलेवे भी ना हो लेकिन पकेवे अच्छे जैसे ये वला मरूद आप देख सकते हैं हरा भी नहीं है लेकिन पीला है लेकिन ओवर कुक नहीं है ओवर राइप यानि के ये नहीं है इस तरह के इतने ही रेड फूट कलर है अमरूद में इस ड्रिंक में पिंक कलर इसका बनाऊंगी क्योंके अमरूद बेसिकली जो है वो पिंक हुआ करते थे कभी अब तो खायर नहीं मिलते लेकिन इसको जो है वो खुबसूरत सी इसकी लुक के लिए थोड़ा सा हम इसमें रेड कलर डालेंगे कि जो ड्रिंक है वो बिल्कुर पिंक कलर का बने दो ग्लास इसमें चिल थंडा पानी लिया है मैंने अमरूद डालेंगे इसमें ये पुदीने के पते हैं ये तकरीवन दो तीन टैनिया मैंने लिए हैं ये डाल देंगे, चीनी डालेंगे इसमें, तीन टेबल स्पून, नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून, लेमन जूस इसमें जाएगा, त्री टेबल स्पून्स, और ये रेड फूड कलर है, बिलकुल इसका जो है, वो जरा सा आपने डालना है, ज्यादा नहीं डालना, लाल नहीं करना है हमें इसे, हलका सा बस पिंक कलर आए, तो जरा सा ये देखें, मैं बिलकुल ये देखें, इतना साई डाल रही हूँ, इसमें, और अब इन सब चीजों को हम ब्लेंड कर लेंगे, चाहें तो इसमें आदा पानी और आदी बरफ भी डाल सकते हैं, लेकिन इतना ठंडा पीने से, हमारा क्योंके गला खराब हो जाता है, तो हम मैं इसे ठंडे पानी में ही बना रही हूँ, आपकी मर्जी है, हाफ आइस और हाफ पानी भी आपिसका कर सकते हैं, इस मज़ेदार से गौवा पैशन को ये पुदीनी के पतों से गानिश करके सब किया है, अफ्तारी में इसे जरूर बनाईएगा, बहुत ही मज़ेका लगेगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना ना भूले Thank you.